दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल majortarget पर। तो दोस्तों आज हम लोग लेके आए क्लास टेन के साइंस का चौथा मॉडल पेपर और इसमें भी हम लोग मैट्रिक बोर्ड परीक्षा के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न को सिलेक्ट किए हैं जो आपके आने वाले मैट्रिक बोर्ड परीक्षा के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। दोस्तों इसमें हम लोग टोटल 48 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस को सिलेक्ट किए हैं जो आपका एनसीईआरटी के न्यू पैटर्न पर सभी प्रश्न आधारित है। दोस्तों अगर आप भी इस बार मैट्रिक बोर्ड परीक्षा देने वाले हैं ना तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा, एक भी क्वेश्चन की स्किप नहीं कीजिएगा। इसमें हम लोग टोटल 48 48 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को सिलेक्ट किए हैं ना, ये सभी प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है, काफी महत्वपूर्ण है। तो फ्रेंड्स फटाफट से वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हैं ना तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर जरूर सेलेक्ट कर लीजिएगा। तो आइए शुरू करते हैं आज के पहले नंबर प्रश्न से। तो देखिए यहाँ पे आज का फर्स्ट प्रश्न काफी महत्वपूर्ण है। देखिएगा क्या कर रहा है कि 100 वाट से 220 वोल्ट के विद्युत बल्ब के तंतु का प्रतिरोध क्या होगा, यानी कि यहाँ पे आपसे आर का मान पूछ रहा है। तो दोस्तों यहाँ पे जो है ना दो चीज दिया हुआ, एक दिया हुआ 100 वाट और यहाँ पे 200 वोल्ट दिया हुआ। तो यहाँ पे 200 वोल्ट नहीं होगा बल्कि 220 वोल्ट होगा, ठीक है। चलिए इसको हम लोग सोल्व करते हैं, टाइप में गलती हो गया है। तो यहाँ पे देखिएगा यहाँ पे वाट है ना 100 वाट, दोस्तों यहाँ पे पी का मान दिया हुआ 100 वाट, ठीक है। पी का मान कितना दिया हुआ है, 100 वाट दिया हुआ है। और यहाँ पे वोल्टेज यानी कि विभवांतर कितना दिया हुआ है, 220 वोल्ट दिया हुआ, ठीक है। तो यहाँ पे आपको जो है ना आर का मान पूछ रहा है। तो दोस्तों आर बराबर जो फॉर्मूला होता है ना we square बटे पी होता है, ठीक है। इसी फॉर्मूला के थ्रू से इसको हम लोग सोल्व करेंगे। तो यहाँ पे आर यानी कि प्रतिरोध पूछ रहा है, तो यहाँ पे देखिएगा भी है ना we square, तो इस भी को दो बार गुणा करेंगे क्योंकि स्क्वायर है तो भी का मान 220 है, तो इसको हम लोग 220 को 220 से गुणा करेंगे। तो 220 गुणा 220 बटे पी का मान देखिएगा कितना दिया हुआ है, 100 दिया हुआ है, 100 वाट। तो यहाँ पे दोस्तों यहाँ पे शून्य से शून्य क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पे 22 गुणा 22, जब 22 को 22 से गुणा करेंगे ना तो कितना प्राप्त होगा, चार सौ चौरासी प्राप्त होगा। और दोस्तों प्रतिरोध का जो एसआई मात्रक होता है ना ओम होता है, यानी कि यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर बी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा चार सौ चौरासी ओम। अब आइए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे दोनों प्रश्न क्या कराए कि इंद्रधनुष में कितने रंग है। तो दोस्तों ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ तीन या फिर सात या फिर छह या फिर पांच। तो दोस्तों इंद्रधनुष में जो है ना सात कलर होते हैं, यानी कि सात रंग होते हैं। ऑप्शन नंबर बी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। क्या क्या होते हैं, वायलेट होते हैं, इंडिगो होते हैं, ब्लू होते हैं, ग्रीन होते हैं, येलो होते हैं, फिर ऑरेंज, फिर रेड, यानी कि सात कलर होते हैं। अब चलिए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। देखिएगा तीन नंबर प्रश्न क्या करा है कि घरेलू विद्युत परिपथ में विद्युत में तार, जिसको धनात्मक तार कहते हैं, का रंग होता है। ऑप्शन ए है लाल या फिर हरा या फिर काला या फिर पीला। तो दोस्तों विद्युत में तार का जो कलर होता है ना लाल होता है। और दोस्तों एक प्रश्न ये भी पूछे जाते हैं कि उदासीन तार का रंग क्या होता है। दोस्तों काला रंग का होता है। और दोस्तों भूतार जो होता है ना पीला रंग का होता है। साथ में इसे भी आप लोग को याद रखना है। अब आइए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे चार नंबर प्रश्न काफी महत्वपूर्ण है। देखिएगा ध्यानपूर्वक क्या करा है कि काकरापार नाभिकीय विद्युत संयंत्र किस राज्य में स्थित है। तो दोस्तों ये भी प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों काकरापार नाभिकीय विद्युत संयंत्र जो है ना गुजरात राज्य में स्थित है, इसे आप लोग को याद रखना है। यानी कि यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर ए जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा।
अब आइए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न, काफी महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण प्रश्न को देख रहे हैं। प्लीज वीडियो को संपूर्ण शुरू से लेकर आखिर तक जरूर देखिएगा। दोस्तों वीडियो को लाइक नहीं किया ना दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा और चैनल पर नए हैं ना तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। देखिए यहाँ पे पांच नंबर प्रश्न क्या कर रहा है कि किस दर्पण का फोकस दूरी ऋणात्मक लिया जाता है। तो दोस्तों ये प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों फोकस दूरी जो होता है ना किस दर्पण का ऋणात्मक लिया जाता है वही आप लोग को बतलाना है। तो दोस्तों यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ है समतल दर्पण या फिर अवतल दर्पण या फिर उत्तल दर्पण और ऑप्शन डी है इनमें से सभी। तो दोस्तों जो अवतल दर्पण होता है ना उसका फोकस दूरी वास्तविक और ऋणात्मक होता है, यानी कि यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर बी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। और दोस्तों जो उत्तल दर्पण की जो फोकस दूरी होता है ना पॉजिटिव होता है, जिसे हम लोग क्या कहते हैं धनात्मक कहते हैं। और दोस्तों काल्पनिक और धनात्मक किसका होता है, उत्तल दर्पण का होता है। और अवतल दर्पण का क्या होता है, फोकस दूरी वास्तविक और ऋणात्मक होता है, इसे आप लोग को याद रखना है। अब आइए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे छह नंबर प्रश्न क्या करा है कि लेंस की फोकस दूरी जिसे एफ कहते हैं और वक्रता त्रिज्या जिसे आर कहते हैं में क्या संबंध है। तो दोस्तों लेंस की फोकस दूरी और वक्रता त्रिज्या में जो संबंध होता है ना एफ बराबर आर बाई टू होता है, यानी कि फोकस दूरी जो होती है ना वक्रता त्रिज्या की आधी होती है, इसे आप लोग को याद रखना है। अब चलिए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। देखिएगा सातवां प्रश्न क्या कर रहा है कि प्लीज मॉडल पेपर को संपूर्ण शुरू से लेकर आखिरी तक जरूर देखिएगा, काफी महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण प्रश्न इस वीडियो में हम लोग सेलेक्ट किए हैं। बहुत सारे ऐसे प्रश्न हैं जो आपके मैट्रिक बोर्ड परीक्षा में यही से पूछा जाएगा। दोस्तों एक एक क्वेश्चन को जो है ना अच्छी तरह से याद कर लीजिएगा। दोस्तों अगर आपको जो भी प्रश्न याद नहीं है ना तो उस प्रश्न को अपने नोटबुक में जरूर नोट कर लीजिएगा। देखिए यहाँ पे सातवां प्रश्न क्या कर रहा है कि निम्न में किस माध्यम का अपवर्तनांक अधिक है। तो दोस्तों ये भी प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है। दोस्तों हीरा का अपवर्तनांक जो होता है ना सबसे अधिक होता है और दोस्तों ये हीरा का अपवर्तनांक जो होता है ना 2.42 होता है, साथ में इसे भी आप लोग को याद रखना है। 2.42 किसका अपवर्तनांक होता है, हीरा का होता है। अब आइए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे आठ नंबर प्रश्न क्या करा है कि सामान्य दृष्टि के लिए सुस्पष्ट दृष्टि की अल्पतम दूरी है। तो दोस्तों सामान्य दृष्टि के लिए सुस्पष्ट दूरी की जो न्यूनतम दूरी होता है ना वह 25 सेंटीमीटर होता है, यानी कि यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर बी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। और दोस्तों एक प्रश्न ये भी पूछे जाते हैं कि सामान्य दृष्टि के लिए सुस्पष्ट दृष्टि की अधिकतम दूरी कितना होता है, तो दोस्तों अनंत होता है। अधिकतम दूरी अगर पूछेगा तो आप लोग को जो है ना अनंत कर देना है, अगर अधिकतम दूरी पूछे तो आप लोग को पच्चीस सेंटीमीटर कर देना है, इसे आप लोग को याद रखना है। अब आइए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न काफी महत्वपूर्ण है, ध्यानपूर्वक देखिएगा क्या करा है कि श्वेत प्रकाश का कौन सा रंग जिसको वर्ण कहते हैं किसी प्रिज्म से गुजरने के पश्चात सबसे कम झुकता है। तो दोस्तों श्वेत प्रकाश को जब प्रिज्म से गुजारा जाता है तो सबसे कम जो झुकता है ना लाल रंग का विचलन जो होता है ना दोस्तों सबसे कम होता है, और बैंगनी रंग का जो विचलन होता है झुकाव होता है सबसे अधिक होता है, इसे आप लोगों को याद रखना है।
अब चलिए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न काफी महत्वपूर्ण है, बहुत ही महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण प्रश्न को देख रहे हैं। प्लीज वीडियो को संपूर्ण शुरू से लेकर आखिर तक जरूर देखिएगा। देखिए यहाँ पर नेक्स्ट प्रश्न क्या कर रहा है कि निकट दृष्टि को किस लेंस के उपयोग द्वारा संशोधित किया जाता है। तो दोस्तों जिस भी व्यक्ति की आंख में निकट दृष्टि दोष से पीड़ित होता है ना, तो उसे अवतल लेंस से बने चश्मे का उपयोग करना होता है। और दोस्तों एक प्रश्न ये भी पूछे जाते हैं कि दूर दृष्टि को किस लेंस के उपयोग द्वारा संशोधित किया जाता है। तो दोस्तों उसे जो ना उत्तल लेंस से बने चश्मे का उपयोग करना होता है। साथ में इसे भी आप लोग याद रखिएगा, यानी कि यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर ए जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब आइए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न काफी महत्वपूर्ण है, ध्यानपूर्वक देखिएगा, कंसंट्रेट होकर एक क्वेश्चन को याद कर लीजिएगा। दोस्तों देखिए यहाँ पे क्या करा है कि वैद्युत प्रतिरोधकता निर्भर करता है। तो दोस्तों वैद्युत प्रतिरोधकता जो है किस पर निर्भर करता है? ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ है चालक की लंबाई पर, या फिर चालक के अनुप्रस्थ पर, और ऑप्शन सी है चालक के पदार्थ की प्रकृति पर, और ऑप्शन डी है इनमें से सभी। तो दोस्तों वैद्युत प्रतिरोधकता जो निर्भर करता है ना चालक की लंबाई पर भी निर्भर करता है, चालक के अनुप्रस्थ काट के क्षेत्र पर भी निर्भर करता है, और चालक के पदार्थ की प्रकृति पर भी जो है ना निर्भर करता है। यानी कि यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर डी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब आइए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे बारह नंबर प्रश्न क्या करा है कि विद्युत शक्ति का एसआई मात्रक है। तो दोस्तों जो इलेक्ट्रिक पावर होता है ना उसका जो एसआई मात्रक होता है ना वाट होता है, इसे आप लोग को याद रखना है। यानी कि यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर ए जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। और दोस्तों प्रतिरोध का जो एसआई मात्रक होता है ना ओम होता है, साथ में इसे भी आप लोग को याद रखना है। अब चलिए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न काफी महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण प्रश्न को देख रहे हैं। प्लीज वीडियो को संपूर्ण शुरू से लेकर आखिर तक जरूर देखिएगा। दोस्तों अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया ना दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। देखिए यहाँ पे तेरह नंबर प्रश्न क्या करा है कि एक यूनिट विद्युत ऊर्जा का मान होता है। तो दोस्तों एक यूनिट विद्युत ऊर्जा का जो मान होता है ना थ्री पॉइंट सिक्स गुना दस के पावर छह जूल के बराबर होता है। यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर डी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न देखिएगा। चौदह नंबर प्रश्न क्या करा है कि निम्न में से कौन सा कथन सत्य नहीं है। तो दोस्तों ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ है विद्युत जनित्र विद्युत चुंबकीय प्रेरण पर कार्य करता है, ये सत्य है। ऑप्शन बी में दिया हुआ है विद्युत मोटर विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलता है, ये भी सही है। और ऑप्शन सी है चुंबकीय बल रेखाएं परस्पर नहीं काटती है, ये भी सही है। और दोस्तों ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ है हरे विद्युत रोधन वाला तार प्राय विद्युत में तार होता है, ये एक बात गलत है। तो दोस्तों हरे विद्युत रोधन वाला जो तार होता है ना वह आपका लाल रंग का होता है, और यहाँ पे जो है ना हरा रंग दिया हुआ है जो कि सरासर गलत है। तो दोस्तों यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर डी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब आइए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न देखिएगा क्या करा है कि फ्लेमिंग के वाम हस्त नियम से बायां हाथ का माध्यमा संकेत करती है। यानी कि फ्लेमिंग के जो वाम हस्त नियम है ना बायां हाथ का माध्यमा संकेत जो करता है ना वो चालक में प्रवाहित विद्युत धारा की दिशा को संकेत करता है। यानी कि यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर सी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। अब चलिए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न।
देखिए यहाँ पे क्या करा है कि चुंबक के भीतर चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं की दिशा क्या होती है, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो दोस्तों चुंबक के भीतर जो चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं की दिशा होती है ना दोस्तों, एनएस होता है, यानी कि उत्तरी ध्रुव से दक्षिणी ध्रुव की ओर। यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर ए जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न काफी महत्वपूर्ण है। देखिएगा यहाँ पे सत्रह नंबर प्रश्न क्या करा है कि नाभिकीय ऊर्जा का स्रोत निम्न में से कौन सा है, काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो दोस्तों नाभिकीय ऊर्जा का स्रोत जो होता है निम्न में से कौन सा है, ऑप्शन ए है यूरेनियम या फिर सोडियम या फिर कार्बन और ऑप्शन डी है इनमें से सभी। तो दोस्तों नाभिकीय ऊर्जा का जो स्रोत होता है, जो सोर्स होता है ना नाभिकीय ऊर्जा का, यूरेनियम होता है, यानी कि यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर ए जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब आइए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे अठारह नंबर प्रश्न क्या करा है कि जिप्सम का रासायनिक सूत्र है। तो दोस्तों जो जिप्सम का रासायनिक सूत्र होता है ना C S O four two S two होता है, यानी कि यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर बी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। और दोस्तों ये जिप्सम जो बनता है ना प्लास्टर ऑफ पेरिस को जब जल से अभिक्रिया कराया जाता है तो जिप्सम का निर्माण होता है, इसे भी आप लोग को याद रखना है। और दोस्तों प्लास्टर ऑफ पेरिस का सूत्र क्या होता है आप लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा। अब चलिए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न काफी महत्वपूर्ण है। देखिएगा क्या करा है कि क्लोरीन जिसका संकेत Cl होता है कि परमाणु संख्या, दोस्तों क्लोरीन की जो एटॉमिक नंबर होता है ना वो आपका सत्रह होता है। यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर डी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब आइए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे बीस नंबर प्रश्न क्या करा है कि सामान्यतः एथेनॉल को क्या कहा जाता है। तो दोस्तों एथेनॉल को जो है ना क्या कहा जाता है, ऑप्शन ए अल्कोहल या फिर एल्डिहाइड और ऑप्शन सी है दोनों, और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ है इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों एथेनॉल को जो है ना हम लोग एल्कोहल कहेंगे, इसे आप लोग को याद रखना है। यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर ए जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। और दोस्तों इसमें हम लोग 48 मोस्ट वीवीआई ऑब्जर्वेटिव क्वेश्चन को देख रहे हैं। और दोस्तों ये 48 ऑब्जर्वेटिव प्रश्न को अच्छी तरह से याद कर लेते हैं ना तो बहुत सारे ऐसे प्रश्न है जो बोर्ड परीक्षा में बहुत सारे प्रश्न जो है ना इसी वीडियो से रहेगा, इसलिए एक क्वेश्चन को अच्छी तरह से याद कर लीजिए दोस्तों। अगर आपको जो भी प्रश्न याद नहीं है ना तो उस प्रश्न को अपने नोटबुक में नोट करके जरूर याद कर लेना है। अब चलिए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न। देखिए यहाँ पे क्या करा है कि कली चूना का रासायनिक अनुसूत्र क्या है। तो दोस्तों ये भी प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है, काफी बार आपके मैट्रिक बोर्ड परीक्षा में पूछा जा चुका है। तो दोस्तों कली चूना का जो रासायनिक अनुसूत्र होता है ना सी ए ओ होता है, यानी कि कैल्शियम ऑक्साइड, इसे आप लोग को याद रखना है। अब चलिए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है। देखिएगा बाईस नंबर प्रश्न क्या करा है कि जल के विद्युत अपघटन में कैथोड पर कौन सा गैस मुक्त होता है। तो दोस्तों जल के विद्युत अपघटन पे जो कैथोड पर जो गैस मुक्त होता है ना वो हाइड्रोजन गैस होता है, इसे आप लोग को याद रखना है। यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर बी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब आइए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न काफी महत्वपूर्ण है। देखिएगा क्या करा है कि बेकिंग सोडा का रासायनिक सूत्र है। तो दोस्तों बेकिंग सोडा का जो रासायनिक सूत्र होता है ना N A H C O three होता है, जिसे हम लोग सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट कहते हैं। यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर ए जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। और दोस्तों ये बेकिंग सोडा को हम लोग खाने वाला सोडा भी कहते हैं, साथ में इसे भी आप लोग को याद रखना है। अगर आपसे पूछेगा कि खाने वाला सोडा का रासायनिक सूत्र क्या होता है, N A S C O three होता है, यानी कि सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट होता है। अब चलिए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न।
देखिएगा क्या करा है कि कौन सा पदार्थ नीले लिटमस पत्र को लाल कर देता है। तो दोस्तों ये भी प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है। ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ है अम्ल या फिर क्षार या फिर लवण, और ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों अम्ल जो होता है ना नीले लिटमस पत्र को लाल कर देता है, यानी कि यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर ए जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। और दोस्तों ये क्षार जो होता है ना ये लाल लिटमस पत्र को नीला कर देता है, साथ में इसे भी आप लोग को याद रखना है। अब आइए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे पच्चीस नंबर प्रश्न क्या कर रहा है कि मिल्क ऑफ मैग्नेशिया का पीएच मान होता है। दोस्तों मिल्क ऑफ मैग्नेशिया का जो पीएच मान होता है ना 10.5 होता है, इसे आप लोग को याद रखना है। यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर डी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब आइए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न। प्लीज वीडियो को संपूर्ण शुरू से लेकर आखिरी तक जरूर देखिएगा, काफी महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण प्रश्न को देख रहे हैं, प्लीज वीडियो को संपूर्ण जरूर देखिएगा। देखिए यहाँ पे छब्बीस नंबर प्रश्न क्या कर रहा है कि निम्न में से कौन सा अधातु चमकीला है। तो दोस्तों ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ आयोडीन, बी में सल्फर, ऑप्शन सी है ब्रोमीन, और ऑप्शन डी है सेलेनियम। तो दोस्तों आयोडीन एक प्रकार का अधातु होता है और ये जो है ना चमकीला होता है। यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर ए जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ये भी प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है दोस्तों, इसे अच्छी तरह से याद कर लीजिएगा। अब चलिए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न। देखिएगा सत्ताईस नंबर प्रश्न क्या करा है कि निम्न में से कौन सा धातु अत्यधिक अभिक्रियाशील है। ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ है एल यानी कि एल्यूमिनियम, बी में दिया हुआ एन यानी कि सोडियम, और ऑप्शन सी है सी ए यानी कि कैल्शियम, और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ एम जी यानी कि मैग्नीशियम। तो दोस्तों सबसे अधिक जो अभिक्रियाशील होगा ना सोडियम होगा, जिसे का संकेत क्या होता है एन ए होता है। और दोस्तों ये सोडियम को हम लोग किरोसिन तेल में डुबो कर रखते हैं क्योंकि ये वायु के संपर्क में आने से ये जल जाती है, इसे भी आप लोग को याद रखना है। अब आइए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे अट्ठाईस नंबर प्रश्न क्या करा है कि ऑक्सीजन परमाणु के बृहत्तम कक्षा में इलेक्ट्रॉन की संख्या कितनी होती है। तो दोस्तों ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ दो या फिर छह या फिर तीन या फिर चार। तो दोस्तों इसको जो है ना आप लोग कैसे याद रखिएगा, तो सबसे पहले आप लोग को जो है ना इसका एटॉमिक नंबर पता होना चाहिए ऑक्सीजन का। तो दोस्तों इसका एटॉमिक नंबर कितना होता है, आठ होता है। तो दोस्तों जैसा कि आप लोग को पता होगा जो पहला कक्षा में जो भरा जाता है परमाणु ना दो इलेक्ट्रॉन भरा जाता है और दूसरा कक्षा में जो है ना छह इलेक्ट्रॉन भरा जाता है। तो दोस्तों यहाँ पे बृहत्तम कक्षा में कितना इलेक्ट्रॉन भरा जा रहा है, छह। तो यहाँ पे इलेक्ट्रॉनों की संख्या कितना होगा, बृहत्तम कक्षा में छह हो जाएगा। यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर बी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब आइए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न काफी महत्वपूर्ण है। देखिएगा क्या करा है कि ब्यूटेनोन एक कार्बनिक यौगिक है जिसका प्रकार्यात्मक समूह है। तो दोस्तों ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ है कार्बोक्सिलिक अम्ल, बी में दिया हुआ है एल्डिहाइड अम्ल, ऑप्शन सी है कीटोन और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ है एल्कोहल। तो दोस्तों ब्यूटेनोन एक कार्बनिक यौगिक है जिसका प्रकार्यात्मक जो होता है समूह ना वो आपका कीटोन होता है, इसे आप लोग को याद रखना है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे हमारा बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब आइए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे तीसरे प्रश्न क्या करा है कि नाइट्रोजन के दो परमाणु के बीच कितने आबंध बनते हैं। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है और बहुत बार आपके मैट्रिक बोर्ड परीक्षा में यह भी प्रश्न पूछा जा चुका है। तो दोस्तों वीडियो को संपूर्ण शुरू से लेकर आखिरी तक जरूर देखिएगा, वीडियो को थोड़ा भी स्किप नहीं कीजिएगा। बहुत सारे ऐसे प्रश्न हैं जो आपके मैट्रिक बोर्ड परीक्षा में हंड्रेड परसेंट आने की संभावना है, इसलिए एक एक प्रश्न को अच्छी तरह से याद कर लीजिएगा दोस्तों। और आपको जो भी प्रश्न याद नहीं है ना तो उस प्रश्न को अपने नोटबुक में जरूर नोट कर लीजिएगा। और चैनल पर नए हैं ना तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।
तो देखिए यहाँ पे कि नाइट्रोजन के दो परमाणु के बीच जो आबंध होते हैं ना वो त्रि आबंध होते हैं, यानी कि ट्रिपल बॉन्डिंग। यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर सी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न। देखिएगा ये भी प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है और काफी बार आपके मैट्रिक बोर्ड परीक्षा में जो है ना पूछा जा चुका है। देखिए ध्यानपूर्वक क्या करा है कि एल्किन का सामान्य सूत्र है। तो दोस्तों ये भी प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों एल्किन का जो सामान्य सूत्र होता है ना सी एन एच टू होता है, इसे आप लोग को याद रखना है। और दोस्तों एक प्रश्न ये भी पूछे जाते हैं कि एल्काइन का सामान्य सूत्र क्या होता है। तो दोस्तों एल्काइन का जो सामान्य सूत्र होता है ना C N H two minus two होता है, इसे आप लोग को याद रखना है। यानी कि यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर बी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न। देखिए यहाँ पे क्या करा है कि आधुनिक आवर्त सारणी में आवर्तों की संख्या है। तो दोस्तों आधुनिक आवर्त सारणी में आवर्तों की जो संख्या होती है ना सात होती है, इसे आप लोग को याद रखना है। यानी कि यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर ए जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न काफी महत्वपूर्ण है। देखिएगा तैंतीस नंबर प्रश्न क्या करा है कि समूह में ऊपर से नीचे जाने पर परमाणु आकार में क्या परिवर्तन होता है। तो दोस्तों जब समूह में ऊपर से नीचे जाएंगे ना जो परमाणु का आकार होगा ना उसमें परमाणु का साइज बढ़ता है, यानी कि यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर ए जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट प्रश्न काफी महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण प्रश्न को देख रहे हैं। प्लीज वीडियो को संपूर्ण शुरू से लेकर आखिरी तक जरूर देखिएगा। दोस्तों वीडियो को लाइक नहीं किया ना दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। देखिए यहाँ पे चौंतीस नंबर प्रश्न क्या कर रहा है कि कौन सा एंजाइम इमलीकृत वसा का पाचन करता है। ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ पेप्सिन, बी में दिया हुआ ट्रिप्सिन और ऑप्शन सी है लाइपेज और ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों ये लाइपेज एक ऐसा एंजाइम होता है जो इमलीकृत वसा का पाचन करता है, इसे आप लोग को याद रखना है। अब आइए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे पैंतीस नंबर प्रश्न क्या कर रहा है कि लाल रक्त कणिकाओं को लाल कौन बनाता है, यानी कि जो आरबीसी होता है ना उसको लाल जो बनाता है ना लोहे के यौगिक बनाते हैं। यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर बी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। अब चलिए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न। देखिएगा छत्तीसवें प्रश्न क्या कर रहा है कि इनमें कौन फल पकाने के लिए प्रयुक्त होते हैं, यानी कि यहाँ पे चार हार्मोन दिए हुए हैं और ये चारों हार्मोन में से एक हार्मोन ऐसा होगा जो फल को पकाते हैं। तो दोस्तों जो इथिलीन होते हैं ना ये फल पकाने के लिए सहायक होते हैं। और दोस्तों ऑक्सिलिन और जिबरेलिन दोनों जो होते हैं ना ये वृद्धि हार्मोन होते हैं। और दोस्तों ये साइटोकाइनिन जो होते हैं ना ये पत्ती का रंग हरा रखता है, इसे आप लोग को याद रखना है। अब आइए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे सैंतीसवें प्रश्न क्या करा है कि वह प्रक्रम जिसके द्वारा जीव अपने जैसी संतानों की उत्पत्ति करते हैं कहलाता है। तो दोस्तों वो प्रोसेस जिसके द्वारा अपने जीव अपने समान संतान उत्पन्न करता है ना तो उसको हम लोग जनन कहते हैं या फिर प्रजनन कहते हैं, इसे आप लोग को याद रखना है। अब चलिए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न काफी महत्वपूर्ण है। देखिए यहाँ पे अड़तीस नंबर प्रश्न क्या करा है कि सामान्य प्रकुंचन रक्तदाब होता है। दोस्तों सामान्य प्रकुंचन जो रक्तदाब होता है ना, ब्लड प्रेशर जो होता है ना 120 एम एम एच जी होता है। यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर सी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा।
अब आइए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न क्या करा है कि पत्तियों में प्रकाश संश्लेषण द्वारा बना भोजन पादप के अन्य भागों में किसके द्वारा भेजा जाता है? काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है और दोस्तों बहुत बार आपकी मैट्रिक बोर्ड परीक्षा में ये प्रश्न जो है ना पूछा जा चुका है। दोस्तों यहाँ पे जो है ना भोजन का जो वहन होता है ना फ्लोएम के द्वारा होता है और दोस्तों जो जल का वहन होता है ना जाइलम के द्वारा होता है, इसे भी आप लोग को याद रखना है। यानी कि यहाँ पे जो प्रकाश संश्लेषण के द्वारा जो बन, भोजन बनता है ना जो अन्य भागों में भेजा जाता है किसके द्वारा भेजा जाता है? फ्लोएम के द्वारा भेजा जाता है। और दोस्तों जल को जो भेजा जाता है ना जाइलम के द्वारा भेजा जाता है, इसे भी आप लोग को याद रखना है। अब चलिए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न देखिएगा क्या रहा है कि, कि उस पौधों का नाम बताइए जो कलम द्वारा कायिक प्रवर्धन को प्रदर्शित करता है। ऑप्शन ए है गेहूं या फिर गुलाब या फिर धान और ऑप्शन डी है इनमें से सभी। तो दोस्तों ये गुलाब एक ऐसा पौधा होता है जो कलम के द्वारा जो है ना कायिक प्रवर्धन को प्रदर्शित करता है। यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर बी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न देखिएगा यहाँ पे इकचालीसवां प्रश्न क्या कर रहा है कि कालाजार बीमारी किस रोग जनक के कारण होता है? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ है प्लाज्मोडियम और ऑप्शन बी में दिया हुआ है लेशमानिया और ऑप्शन सी अमीबा और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ है इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों ये कालाजार बीमारी जो होता है ना ये लेशमानिया के कारण होता है। ऑप्शन नंबर बी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब आइए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे बयालीसवें प्रश्न क्या करा है कि देखिए यहाँ पे क्या करा है कि निम्न में से कौन सा द्विलिंगी पुष्प है? तो दोस्तों ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ गुलाब पुष्प और ऑप्शन बी है लौकी पुष्प और ऑप्शन सी है पपीता पुष्प और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों ये गुलाब पुष्प एक ऐसा पुष्प है इसमें जो है ना दोनों लिंग पाए जाते हैं, इसलिए इसको हम लोग द्विलिंगी पुष्प कहेंगे। ऑप्शन नंबर ए जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न, काफी महत्वपूर्ण प्रश्न को देख रहे हैं। देखिए यहाँ पे तैंतालीस नंबर प्रश्न क्या करा है, मानव में प्राणग्राही स्थित होता है, यानी कि कहाँ पे जो है ना मानव में प्राणग्राही स्थित होता है। ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ आंखों में या फिर नाकों में या फिर कानों में और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ इनमें से सभी। तो दोस्तों मानव में जो प्राणग्राही स्थित होता है ना आंखों में भी होता है, नाकों में भी होता है और कानों में भी होता है, यानी कि सभी। इनमें से ऑप्शन नंबर डी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। इनमें से सभी में जो है ना प्राणग्राही स्थित होता है। अब आइए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे चवालीस नंबर प्रश्न, ये भी प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिएगा क्या करा है कि हमारे शरीर की सभी ऐच्छिक क्रियाएं नियंत्रित होती है, यानी कि किससे जो है ना हमारे शरीर की सभी ऐच्छिक क्रियाएं कंट्रोल होती है। ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ है परम मस्तिष्क से या फिर मेडुला से, ऑप्शन सी है पोन्स से, ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ अनुमस्तिष्क से। तो दोस्तों हमारे शरीर की सभी ऐच्छिक क्रिया जो नियंत्रित करती है ना कौन करता है, अनुमस्तिष्क कंट्रोल करता है। यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर डी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों वीडियो को लाइक नहीं किया ना दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा और चैनल पर नए हैं ना तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। इसमें हम लोग टोटल 48 मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस को देख रहे हैं और इस मॉडल पेपर को अगर आप अपने मैट्रिक बोर्ड परीक्षा में देख के जाते हैं एग्जाम देने के लिए तो बहुत सारे ऐसे प्रश्न जो आपके मैट्रिक बोर्ड परीक्षा में सीधे सीधे यहीं से देखने को मिलेगा। इसीलिए क्वेश्चन को जो है ना कंसंट्रेट होकर अच्छी तरह से याद कर लीजिएगा दोस्तों, और जो भी प्रश्न आपको याद नहीं है ना तो उस प्रश्न को अपने नोटबुक में जरूर नोट कर लीजिएगा। अब चलिए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न।
देखिएगा क्या कर रहा है कि जंतुओं में वृद्धि हार्मोन स्रावित होता है। तो दोस्तों किसके द्वारा जो है ना जंतुओं में वृद्धि हार्मोन स्रावित होता है? ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ है पीयूष ग्रंथि से या फिर औटी ग्रंथि से, और, और ऑप्शन सी अधिवृक्क ग्रंथि से, और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों जंतुओं में जो वृद्धि हार्मोन स्रावित होता है ना वो आपका पीयूष ग्रंथि से स्रावित होता है। यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर ए जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। और दोस्तों ये पीयूष ग्रंथि को जो है ना हम लोग मास्टर ग्रंथि भी कहते हैं, साथ में इसे भी आप लोग को याद रखना है। अब चलिए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न। देखिएगा छियालीसवें प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है, काफी महत्वपूर्ण है। देखिएगा क्या करा है कि अनुवांशिकता का सिद्धांत किसने प्रतिपादन किया? ऑप्शन ए है मेंडल ने, या फिर चार्ल्स डार्विन ने, ऑप्शन सी है जगदीश चंद्र बोस, और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों ये अनुवांशिकता का सिद्धांत जो प्रतिपादन किए थे ना मेंडल ने किए थे, और यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर ए जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब आइए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे सैंतालीसवें प्रश्न काफी महत्वपूर्ण है। देखिएगा क्या कर रहा है कि स्त्रियों में लिंग गुणसूत्र होते हैं। तो दोस्तों स्त्रियों में जो लिंग गुणसूत्र होते हैं ना एक्सेस होते हैं। यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर बी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। स्त्रियों में लिंग गुणसूत्र क्या होते हैं? एक्स एक्स होते हैं। और दोस्तों एक प्रश्न ये भी पूछे जाते हैं कि पुरुषों में लिंग गुणसूत्र जो होते हैं ना क्या होते हैं? एक्स वाई होते हैं। साथ में से भी आप लोग को याद रखना है। अब चलिए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे आज का लास्ट और अंतिम प्रश्न है, बहुत ही महत्वपूर्ण है। देखिएगा क्या करा है कि निम्न में से कौन जैव निम्न करने कचरा है। तो दोस्तों ये जैव निम्न करने कचरा उसको कहते हैं जो मिट्टी में अपघटित होकर वो सड़ गल जाता है। ऑप्शन ए में आपका दिया प्लास्टिक, ये कभी सड़ेगा गलेगा नहीं गलेगा। ऑप्शन बी में दिया हुआ थर्माकोल, ये भी कभी जो है ना सड़ेगा ना तो गलेगा। ऑप्शन सी में दिया हुआ पोलोथीन, ये भी जो है ना कभी अपघटित नहीं होगा। ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ टिश्यू पेपर। तो दोस्तों ये मिट्टी में जो है ना अपघटित होकर ये सड़ गल जाता है, इसलिए यह एक प्रकार का जैव निम्न करने कचरा का उदाहरण है। ऑप्शन नंबर डी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे आज का होमवर्क प्रश्न। देखिएगा ध्यानपूर्वक, जो आपके लिए स्पेशली लिया गया है। देखिएगा क्या करा है कि पवनों का देश कहा जाता है। ऑप्शन ए में आपका दिया भारत या फिर फिनलैंड या फिर डेनमार्क, ऑप्शन डी है अमेरिका। तो दोस्तों पवनों का जो देश कहा जाता है ना किसे कहा जाता है, इसका जवाब जो है ना आप लोगों को कमेंट बॉक्स में बताना है। और साथ में ये भी बताना है कि यह अड़तालीस परसेंट में से आप लोग को पहले से कितना परसेंट याद था, इसका भी जवाब जो है ना आप लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा। और दोस्तों इस वीडियो को अपने दोस्तों में एक बार जरूर शेयर कीजिए, आपका जितना भी दोस्त यार है ना तो इस वीडियो को चारों तरफ एक बार जरूर फैलाइए। और दोस्तों वीडियो को लाइक नहीं किया ना दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। और दोस्तों आप लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा, और जो है ना हम आप लोग का कमेंट जो है ना पढ़ेंगे और आप लोग का कमेंट का रिप्लाई कर देंगे। दोस्तों फिर मिलते हैं जल्दी अगले वीडियो पे।